आर्यन खान की जमानत ना हो सके इसके लिए एनसीबी ने पूरा जोर लगा दिया है। आज सुनवाई के दौरान कोर्ट में एनसीबी की तरफ से ऐसी ऐसी दलीलें दी गई कि वहां मौजूद हर शख्स हैरान रह गया। कोर्ट रूम में एनसीबी की तरफ से पेश हुए वकील ने कहा कि आर्यन खान के फ़ोन से जो चैट मिली है उसमें इंटरनेशनल ड्रग पैडलर्स का कनेक्शन मिला है, यानी ये मामला ड्रग्स लेने देने तक नहीं रह गया, बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर किस तरह से ये पूरा रैकेट देश की जड़ों को कमज़ोर कर रहा है, इस पर यह मामला आकर रुक गया है। पिछले दिनों एनसीबी ने इस मामले में दो विदेशी नागरिकों को गिरफ्तार किया था। एनसीबी ने कोर्ट में कहा कि उन्होंने भारत सरकार के विदेश मंत्रालय को इस केस के बारे में जानकारी दी है ताकि इस केस के तार जिन विदेशियों से जुड़े हैं उनसे पूछताछ की जा सके। कुल मिलाकर अब इस मामले में भारत सरकार का भी रोल आ गया है। अब यह मामला सिर्फ Aryan Khan Case से जुड़ा नहीं रह गया, बल्कि इसकी गूंज अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुनाई दे रही है। आर्यन से पहले अब तक ड्रग्स मामले में जितनी भी गिरफ्तारियां हुई थीं उनमें इतने बड़े लेवल के कनेक्शन नहीं मिले थे, लेकिन इस मामले के तार तो विदेश से जाकर मिल रहे हैं, जो इस बात का संकेत है कि यह मामला कोई आम मामला नहीं है। फिलहाल अब कोर्ट इस मामले पर गुरुवार को सुनवाई करेगी। अगर एनसीबी कोर्ट में अपनी बात साबित कर देती है तो आर्यन को जमानत मिलना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। फिलहाल इस पूरे मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।